नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका पावर स्टडी चेनल में जी हाँ आज हम बात करने वाले MCB से आप परिचित तो होंगे ही MCB नाम की चीज़ से ये एक टेक्निकल औजार होता है जो कि में लाइट पर लगाया जानी घर के बाहर में जगह पर लगाया जाता है जहां पर इलेक्रिसिटी को पूरी तरह से बंद या चालू किया जा सके वहाँ पर लगाया जाता है लेकिन क्या कभी कबार आपने नोटिस किया ही होगा कि मतलब आपकी MCB ट्रिप हो जाती है यानि कि वह आटोमेटिकल गिर जाती है जब या कोई हैवी चीज या हैवी मशीन रन करत प्रिप हो और जो कि लोड इस MSP की करंड़ शमता से ऊपर चले जाता है तो MSP क्यूं होता है दोस्तों क्या होता है कि MCB के अंदर ना एक वायर ही होती है जो कि करंड़ को पास कराती है तो इसके अंदर एक लिमिट की वायर लगाई जाती है जैसे मांग कर चलिए कि 6 एमप काम करती है वो वायर तो एक लिमिट तक ही वो current को supply करती है और अगर उस लिमिट के ऊपर वो current पहुंच जाता है तो automatically यह mcb trip हो जाती है यानि कि heat मारकर वो mcb off हो जाती है तो आपको यह पता लग जाता कि कोई ने कोई हेवी चीज है या फिर कहीने कोई से कोई अर्थिंग ऐसी है जो कि करंट चूस रही है बहुत ज़्यादा जिसकी बज़ा से MCB ट्रिप हुई है तो यह सीज़े सीज़े कारण है MCB ट्रिप रीजन पता लगाने का अलगलग तरह की कंपनियों की अलगला क्वालिटी की MCB होती है और हर MCB पर उसके एक समता लिखी हुई होती है तो अब जिस बंदे को यानि जिस इनसान को यह knowledgeable वीडियो knowledge प्रोवाइड करा पाई है तो वो इनसान इस वीडियो को आइक करने में एक मिनिटी भी न लगाये और